अस्सलाम वालेकुम। Bacterial diseases in human हम लोगों ने कर ली हैं, अब हमें करनी है Bacterial diseases in plants. तो bacteria cause many diseases in plants. Here we will discuss few of these. Example leaf spots, blights, soft rots, wilts and galls. तो देखते हैं बारी बारी के ये सब क्या हैं। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं लीफ स्पॉट्स। इसके सिम्टम्स क्या हैं, यहाँ पर डायग्राम के थ्रू भी हमें दिखाई हुई है। लीफ स्पॉट्स मतलब आप लोग देख लें किस तरह होती है, देखने में किस तरह इसकी पहचान हो सकती है। फिर उसके बाद जिस तरीके से हमें यहाँ पर स्पॉट्स नज़र आ रहे हैं, इस तरह से स्पॉट्स बन जाते हैं लीव्स पे। फिर उसके बाद हम देखते हैं इसके symptoms. It is most destructive plant disease of rice, tomato, potato, mustard and many other plants. Different plants में ये डिजीज़ पाई जाती है और ये उन प्लांट्स में सबसे ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव डिजीज़ है, यानी कि सबसे ज़्यादा तबाही फैलाने वाली, सबसे ज़्यादा नुकसानदेह। The leaf blades of these plants are infected by bacterial spots. Bacterias in uh, leaves में क्या कर देते हैं, स्पॉट्स बना देते हैं, spreading a type of lesion. फिर वहाँ पर लीजन्स हो जाते हैं which turn brown and dry out. Lesions यानी कि समझ लें निशानात, जैसे ज़ख्म के बाद निशान बन जाते हैं और वहाँ पर मतलब डेड सेल्स पाए जाते हैं जिस एरिया में, वो लीजन्स हैं। फिर वो जो एरिया होता है स्पॉटी एरिया जहाँ पर लीजन्स हो जाते हैं, वो क्या कहलाते हैं, spreading a type of lesion. हाँ, वो क्या कह, वो क्या होते हैं, ब्राउन कलर के होते हैं और फिर पहले उसका कलर चेंज होता है, वो ग्रीन से ब्राउन हो जाते हैं, फिर उसके बाद वो क्या हो जाते हैं, ड्राई आउट हो जाते हैं। फिर इसके कॉजेटिव एजेंट्स, लीफ स्पॉट्स हो क्यों रहा है, कौन सा बैक्टीरिया इसमें रिस्पॉन्सिबल है। The causative agent is the bacterium of the genus Xanthomonas in tomato and pepper. Pepper सबको पता है, अगर मैं ब्लैक पेपर बोलूँ तो वो काली मिर्च होती है। तो ये पेपर प्लांट और टोमेटो प्लांट इन दोनों में जो लीफ स्पॉट्स कॉज करता है वो बैक्टीरिया ज़ैंथोमोनास है। ज़ैंथोमोनास जेनस से ताल्लुक़ रखता है। भाई एक जेनस होता है, एक स्पीशी होती है, दोनों मिलकर एक बायोलॉजिकल नेम कंप्लीट करते हैं किसी भी ऑर्गेनिज्म का। तो इस बैक्टीरिया का जो जेनस है वही हमें बताया हुआ है और वो है ज़ैंथोमोनास। फिर उसके बाद प्रिवेंशन, इससे बचा किस तरीके से जा सकता है, बचाया किस तरीके से जा सकता है प्लांट्स को, अवॉइड, और अगर प्लांट्स को डिजीज़ हो चुकी है तो फिर ख़ुद को किस तरीके से उससे बचाया जा सकता है। Avoid working in fields when plants are wet. जब प्लांट्स वेट हों तब उन फील्ड्स में, उन खेतों में, उन क्रॉप्स के आसपास काम ना करें। Pathogens can spread mechanically through working hands and farms machinery. Use disease free seeds. ठीक है, जो पैथोजेंस हैं, फॉर एग्जांपल ये पैथोजन जो इन प्लांट्स में डिजीज़ कॉज करवा रहे हैं, अगर आप हाथ से वहाँ पर जाकर काम करोगे जब वो प्लांट्स वेट होंगे तो वो हाथों के थ्रू भी ट्रांसफ़र हो सकते हैं, एक जगह से दूसरी जगह पर स्प्रेड हो सकते हैं, या तो फिर मशीनरीज़ के थ्रू भी स्प्रेड हो सकते हैं। पहले उन प्लांट से मशीन्स पर और फिर मशीन से हम पर लगें, या फिर उन प्लांट से मशीन्स पर, इन्फेक्टेड प्लांट से मशीन्स पर ट्रांसफ़र हों।
पैथोजेंस फिर उसके बाद मशीन से न्यू जो हेल्दी प्लांट्स की तरफ अगर वो मशीन जा रही है काम करने के लिए तो उन हेल्दी प्लांट्स की तरफ ट्रांसफ़र होकर फिर उन हेल्दी प्लांट्स को भी इन्फेक्ट कर दे। या जैसे अगर हम उन वेट प्लांट्स में काम करें जो इन्फेक्टेड है तो हमारे हाथों से फिर जब हम दूसरे हेल्दी प्लांट के पास जाकर काम करें तो वो उसमें भी ट्रांसफ़र हो सकते हैं, ठीक है। और हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम डिजीज़ फ्री सीड्स का यूज़ करें न्यू प्लांट्स ग्रो करने के लिए। अब इसका ट्रीटमेंट किस किस तरह पॉसिबल है? Spread the crops, spray the crops with copper fungicides at recommended rate, ठीक है। रिकमेंडेड रेट यानी कि रेट कहते हैं कि जितने टाइम में और जितनी क्वांटिटी में, जितनी अमाउंट में अलाउड है, जितनी अमाउंट में जो है मेंशनड है डिफरेंट जगहों पर, डिफरेंट बुक्स में, ऑथेंटिक जगहों पर जितना मेंशन है आप सिर्फ उतना ही स्प्रे करें, ना क्वांटिटी से कम हो ना क्वांटिटी से ज़्यादा हो। जितना बिल्कुल कि भाई इतने टाइम के बाद हमें स्प्रे करना है, इतना स्प्रे करना है दिन में या वीक में, या किस तरीके से स्प्रे करना है, मंथ में किस तरीके से स्प्रे करना है, कौन सा स्प्रे कितनी टाइम बाद करना है, इस चीज़ का ख्याल में रखते हुए कहीं से प्रॉपर फॉलो करते हुए, अपनी मर्ज़ी से नहीं कि बस कभी भी कितना भी जाकर स्प्रे कर दिया। रिकमेंडेड रेट पर कहने का मतलब सिर्फ यही है कि जो चीज़ें पहले से बताई हुई हैं उन्हीं के मुताबिक उन्हीं को फॉलो करते हुए स्प्रे किया जाए। क्या क्रॉप फंजिसाइड्स, फंजिसाइड्स क्या होते हैं? फंजिसाइड्स जिस तरीके से हम लोगों ने पढ़ा है पेस्टिसाइड्स, पेस्टिसाइड्स वो होते हैं जो हार्मफुल इंसेक्ट्स को किल कर देते हैं। इसी तरीके से फंजिसाइड्स होते हैं जो साइड्स जिन जिन के एंड में लग रहे हैं मतलब वो किलिंग एजेंट्स हैं। फिर अगर फंजिसाइड्स की बात हो रही है मतलब जो फंगस वगैरह को, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को किल कर दें, तो हम कॉपर से बनाए हुए फंजिसाइड का स्प्रे कर कर इस डिजीज़ से प्लांट्स को बचा सकते हैं। फिर नेक्स्ट डिजीज़ की तरफ आते हैं जो है हमारे पास ब्लाइट्स। <clears throat> इसके सिम्टम्स क्या हैं? It is also known as bacterial blossom blight. इसका एक और नाम दिया हुआ है जो क्या है बैक्टीरियल ब्लॉसम ब्लाइट। ये पेयर प्लांट्स में होता है। एपिकल बड नेक्रोसिस मैंगो, अगर ये मैंगो में हो तो फिर उसका नाम हमें दिया हुआ है एपिकल बड नेक्रोसिस। नेक्रोसिस और एपोप्टोसिस तो वैसे भी पढ़ा हुआ होगा। नेक्रोसिस और एपोप्टोसिस क्या होती है? सिंपली सेल डेथ एक होती है, वो नेचुरल सेल डेथ होती है और मतलब प्रोग्राम्ड सेल डेथ होती है बिना किसी एक्सीडेंट के, बिना किसी इंसिडेंट के, बिना किसी डिजीज़ के जो सेल डेथ होती है, एक वो होती है। और एक ये जो नेक्रोसिस होती है ये होती है कि किसी ना किसी रीज़न की वजह से जो नेचुरली आपकी नहीं लिखी हुई थी बट किसी ना किसी रीज़न की वजह से, किसी एक्सीडेंट, किसी इंसिडेंट या किसी डिजीज़ की वजह से अगर आपके सेल्स किल हो रहे हैं, अगर आपके सेल्स ब्लास्ट हो रहे हैं, अगर आपके सेल्स इन्फेक्ट हो रहे हैं, मतलब ख़त्म हो रहे हैं बस किसी भी रीज़न की वजह से, तो वो होती है नेक्रोसिस, ठीक है। तो अगर ये मैंगो प्लांट्स में हो ब्लाइट्स तो उनका नाम है एपिकल बड नेक्रोसिस। फिर उसके बाद बैक्टीरियल कैंकर भी इनका एक नाम है, ये स्टोन फ्रूट प्लांट्स में होते हैं and bacterial brown spot bean plants में होते हैं। तो ये डिफरेंट प्लांट्स के अकॉर्डिंग इस डिजीज़ के कंप्लीट नेम्स एक्सप्लेन किए हुए हैं, ठीक है। फिर उसके बाद it is mostly और जिसका कॉमन नेम है एक से ज़्यादा प्लांट्स में वो है ब्लाइट, सिंपल ब्लाइट। ये, अ, ब्लाइट नाम से मेज़ प्लांट्स में अगर हो तो ब्लाइट नाम से जानी जाती है, अगर राइस प्लांट्स में हो तो ब्लाइट नाम से जानी जाती है, और अगर ओट्स नेम, अ, अगर और अगर ओट प्लांट्स में हो तो भी ये ब्लाइट नेम से जानी जाती है। फिर उसके बाद इसके कॉजेटिव एजेंट्स हम लोगों ने देख रहे हैं, कौन सा वो बैक्टीरिया है जो ये कॉज करवा रहा है। और देखें ब्लाइट्स यहाँ पर दिखने में इस तरह के होते हैं। उसमें क्या था, उसमें लीजन्स बन गए थे और छोटे-छोटे से स्पॉट्स बन रहे थे उसमें, ठीक है। जिस, जिसका एरिया, जिस एरिया पे स्पॉट बन रहा था वो एरिया पहले ग्रीन से हो रहा था ब्राउन, फिर उसके बाद वो ड्राई आउट हो रहा था। बट ये ब्लाइट्स दिखने में कैसे हैं ये भी देख लें। फिर उसके बाद इसका कॉजेटिव एजेंट क्या है, blights are caused by the bacterium Xanthomonas oryzae to rice. Rice में अगर ब्लाइट्स कॉज होंगे तो ये वाला बैक्टीरिया कॉज करवाएगा। And many other species, Pseudomonas syringae and many other species to pear, apple, mango etcetera. और अगर राइस के अलावा इन डिफरेंट प्लांट्स में या इन, इनके अलावा और कोई प्लांट्स में कॉज हो रही होगी ये डिजीज़ तो उसमें इन्वॉल्व होंगे स्यूडोमोनास सिरिंजी या इसके अलावा और भी स्पीशीज़ हो सकती हैं। फिर इसकी प्रिवेंशन क्या है, use disease free seeds. Disease free seeds को यूज़ किया जाए सबसे पहले तो, जो उसमें भी थी, ठीक है, इससे पहले वाली डिजीज़ में भी यही कह रहे थे कि सबसे पहला जो काम आप कर सकते हो वो यही कर सकते हो कि आप डिजीज़ फ्री सीड्स यूज़ करो, अनइन्फेक्टेड सीड्स यूज़ करो, ठीक है, फ्रेश सीड्स यूज़ करो। फिर उसके बाद and avoid very susceptible varieties, remove the infected plants, ठीक है। और जो है, अ, जो बहुत ज़्यादा, अ, ऐसी वैरायटीज़ हैं सीड्स की जो बहुत ज़्यादा सस्केप्टेबल हैं, यानी कि जिनमें बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि इनमें डिजीज़ हो सकती है, आप उन्हें अवॉइड कर दें, उन्हें आप यूज़ ना करें। और ज़्यादा से ज़्यादा फिर आप इसमें यही कर सकते हो कि आप इन्फेक्टेड प्लांट को रिमूव कर दें, जो प्लांट इन्फेक्ट हो चुका है उसे रिमूव कर दें, ताकि वो जैसे होता है ना इन्फेक्टेड पर्सन को अगर कोई कंटेजियस डिजीज़ हो, अगर कोई स्प्रेडेबल डिजीज़ हो तो, अ, इन्फेक्टेड पर्सन को आइसोलेट कर दिया जाता है, दूसरे हेल्दी पर्सन से अलग, अलग कर दिया जाता है ताकि उन लोगों में वो डिजीज़ स्प्रेड ना हो जाए। बिल्कुल उसी तरीके से हमें यहाँ पर भी क्या करना है, इन्फेक्टेड प्लांट को रिमूव कर देना है उस एरिया से ताकि आसपास के जो हेल्दी प्लांट्स हैं वो इन्फेक्ट ना हो। फिर उसके बाद नेक्स्ट डिजीज़ है हमारे पास सॉफ्ट रॉट्स। सॉफ्ट रॉट्स क्या है, ये दिखने में कैसे होते हैं, ये दिखने में ऐसे होते हैं, अक्सर देखा होगा <clears throat> हम जब फल वगैरह खा रहे होते हैं तो हमें ये दिखने को मिलते हैं, इस तरीके के दाग लग जाते हैं फ्रूट्स में, वेजिटेबल्स में भी हम देख रहे होते हैं। तो देखते हैं इसके सिम्टम्स क्या हैं। It is very common disease in vegetables and fruits that can occur in field, ठीक है, बहुत ज़्यादा कॉमन डिजीज़ है ये। वैसे भी मैंने कहा कि हम घरों में अक्सर देख रहे होते हैं कि, अ, फ्रूट्स और वेजिटेबल्स में हम ये चीज़ ऑब्जर्व कर रहे होते हैं, जैसे अगर थोड़ा सा भी टाइम हो जाए ख़रीदे हुए या घर में रखे हुए थोड़ा सा भी टाइम हो जाए, अगर हमने उन्हें यूज़ ना किया हो उन फ्रूट्स को या वेजिटेबल्स को, तो एटलीस्ट ये चीज़ तो उनमें हो ही जाती है, ठीक है। इस तरीके के रॉट्स तो उनमें आ ही जाते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा कॉमन डिजीज़ है वेजिटेबल्स और फ्रूट्स में, जो फील्ड्स में अक्सर हो जाया करती है, but more common during their storage and transport. लेकिन ये और भी ज़्यादा होती है कब, इनकी स्टोरेज के दौरान अगर इनको बहुत ज़्यादा टाइम पीरियड के लिए एक स्टो-, एक जगह पर स्टोर कर दिया जाए या ट्रांसपोर्टेशन के दौरान अगर टाइम लग जाए तो ये डिजीज़ बहुत ज़्यादा कॉमन है।
फिर उसके बाद in most plants rot type symptoms appear. बहुत ज़्यादा प्लांट्स में ये सिम्टम्स आते हैं। There necrotized tissue, necrotized tissue मतलब ऐसे टिश्यूज, ऐसे टिश्यूज जिनके सेल्स में नेक्रोसिस हो चुकी है, ठीक है। नेक्रोसिस मैंने क्या बताया था, किसी भी वजह से, किसी भी आ, मतलब जो नॉर्मल ना हो, किसी नेचुरल ना हो, प्रोग्राम्ड सेल डेथ ना हो, अगर किसी और रीज़न की वजह से इन्फेक्शन वगैरह किसी भी चीज़ की वजह से आपके सेल्स की डेथ हो रही है तो वो नेक्रोसिस है, ठीक है। और जिन टिश्यूज़ किससे बनते हैं, टिश्यूज़ बहुत सारे सेल्स से मिलकर बनते हैं, ठीक है। तो जिन सेल्स में नेक्रोसिस हो चुकी होगी उन सेल्स से मिलकर बने हुए टिश्यू क्या कहलाएंगे, नेक्रोटाइज्ड टिश्यू कहलाएंगे, ठीक है। तो जिन अ, जिन चीज़ों में रॉट्स पड़ गए हैं अब उनके जो नेक्रोटाइज टिश्यूज़ होंगे सबसे पहले वो वेट हो जाएंगे, ठीक है। ये जो दागी एरिया होता है ये सबसे पहले तो बहुत ज़्यादा वेट हो रहा होता है, ठीक है, प्लस वो सॉफ्ट भी हो रहा होता है, ठीक है। तो उस एरिया को हम अगर थोड़ा बहुत रॉट है तो फिर हम उसे रिमूव कर कर बाकी का धोकर खा रहे होते हैं <clears throat> या तो फिर हम उस फ्रूट को बिल्कुल फेंक देते हैं, ठीक है। तो ये सबसे पहले ऑब्जर्व सभी ने किया होगा कि वेट होता है, सॉफ्ट होता है, हैंड्स टर्म्ड सॉफ्ट रॉट, इसीलिए इसका नाम होता है सॉफ्ट रॉट। बाकी का एरिया फिर भी जो है वो थोड़ा बहुत क्रंची होगा अगर मैं एप्पल की एग्जांपल दूँ, और लेकिन ये जो रॉटन एरिया होगा जहाँ पर रॉट्स पड़ गए होंगे, जो गला सड़ा एरिया होगा वहाँ पर क्या हो जाएगा, वो बिल्कुल एकदम से सॉफ्ट हो जाएगा, इसलिए इसका नाम रखा गया है सॉफ्ट रॉट। फिर उसके बाद इसका पॉजिटिव एजेंट क्या है, इसमें Erwinia group cause this disease such as Amylovora to potato. अगर ये पोटैटोज में कॉज होगी तो अमाइलोवोरा नाम का बैक्टीरिया इसमें इन्वॉल्व होगा, और अगर ये वीट में होगी तो कॉर्नी बैक्टीरियम इसमें इन्वॉल्व होगा, ठीक है। और ये दोनों किस ग्रुप से बिलोंग करते हैं, एर्विनिया ग्रुप से बिलोंग करते हैं। इसमें मैं कुछ नहीं कर सकती, इसको एज इट इज़ मेमोराइज करना पड़ेगा। फिर उसके बाद हम आ जाते हैं इसकी प्रिवेंशन में, discard infected roots and damaged fruits, ठीक है। जो फ्रूट्स डैमेज हो चुके हैं उन्हें डिस्कार्ड कर दिया जाए, उन्हें फेंक दिया जाए ताकि दूसरे फ्रूट्स पर वो ना फैले। और हम ये कर सकते हैं कि जो इन्फेक्टेड रूट्स हैं उन्हें निकाल कर डिस्कार्ड कर दिया जाए ताकि उनसे ग्रो होने वाले ट्रीज इस तरह के फ्रूट्स या वेजिटेबल्स ग्रो ना करें। आते हैं इसके बाद हमारी नेक्स्ट डिसीज़ जो है विल्टिंग। विल्टिंग के सिम्टम्स क्या है, विल्टिंग जो है वो दिखने में इस तरीके से है। यहाँ पर ये अच्छी चीज़ है कि हमें डायग्राम वाइज एक्सप्लेन किया गया है। सिम्टम्स इसके हैं, the young leaves may rapidly dry and wilt and decline with severe leaf drop, ठीक है। जो यंग लीव्स होंगे जिनका भी टाइम ख़त्म भी नहीं हुआ होगा, ऐसा होता है ना कि जो लीव्स बहुत ज़्यादा पुराने हो चुके होते हैं, ओल्ड हो चुके होते हैं, वो फिर झड़ने लग जाते हैं, वो फिर जो है मुरझाने लग जाते हैं। लेकिन अगर यंग लीव्स में ही ऐसा हो जाए तो फिर ये बीमारी होती है जिसका नाम है विल्टिंग, ठीक है। यंग लीव्स सबसे पहले तो ड्राई हो जाएंगे, फिर विल्ट इस तरीके से सुखड़ कर इस तरीके से मुरझा जाएंगे और फिर उसके बाद वो डिक्लाइन हो जाएंगे, लीफ ड्रॉप हो जाएगा, सीवियर लीफ ड्रॉप, सारे लीव्स जो है वो ड्रॉप हो जाएंगे प्लांट से।
फिर उसके बाद इसका पॉजिटिव एजेंट क्या है? Pseudomonas solanacearum and some other bacteria ठीक है, इसका एक नाम हमें यहाँ पर दिया हुआ है और दूसरे भी कुछ बैक्टीरियाज इनमें इन्वॉल्व हैं तो हमें ये डिजीज़ वाइज बैक्टीरियाज के नेम तो याद करने ही पड़ेंगे, इसमें कोई कुछ नहीं कर सकता है, ये याद ही करने पड़ेंगे। फिर उसके बाद prevention use disease free seeds इसमें भी वही है कि डिजीज़ फ्री सीड्स यूज़ करें do not plant in poorly drained sites ऐसी साइट्स जहाँ पर बहुत ज़्यादा ड्रेनेज हो रहा है, जहाँ पर बहुत ज़्यादा वेस्ट लिक्विड ड्रेन किया जा रहा है, वहाँ पर जहाँ पर मतलब जैसे नहीं होते ये नाले वगैरह सेवेज वगैरह प्रॉब्लम होती है, बहुत ज़्यादा जो है गंदगी फैली हुई होती है, वहाँ पर पानी ठहरा हुआ होता है, उन एरियाज़ में ना ग्रो किए जाएँ। Ensure proper spacing between the plants और हाँ ये भी ख्याल रखा जाए कि प्लांट्स के दरमियान एटलीस्ट जितनी स्पेस रिक्वायर्ड है उतनी स्पेस तो हो। दो प्लांट्स एकदम से इतने करीब ना हो कि इस तरह की डिजीज़ जो हैं वो कॉज हों और उनकी हेल्थी ग्रोथ ना हो सके। हेल्दी ग्रोथ होने के बजाय उनमें डिजीज़ हो जाएँ। तो हमें इन थोड़ी बहुत चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए और अगर किसी प्लांट को डिजीज़ हो भी जाए तो वो दूसरे प्लांट तक के इतनी आसानी से स्प्रेड ना हो सके, इसलिए हमें इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए। फिर उसके बाद मेरे ख्याल से तो ये लास्ट डिजीज़ है गॉल्स। गॉल्स किस तरीके से होते हैं, ये दिखने में ऐसे होते हैं। फिर उसके बाद इसके सिम्टम्स क्या हैं, bacteria like Agrobacterium tumefaciens and Pseudomonas savastanoi are responsible for producing galls in plants. तो इसमें इसको इसी हेडिंग में लिख दिया गया है कि इसका पॉजिटिव एजेंट क्या है, ये दो बैक्टीरियाज इसे कॉज कर रहे हैं। Also commonly called crown galls, ये क्राउन गॉल्स भी कहलाते हैं। और local small abnormal out growth, ये छोटी छोटी सी आउट ग्रोथ्स हैं, आउट ग्रोथ्स हैं यानी कि नॉर्मल ग्रोथ नहीं है। नॉर्मल ग्रोथ के अलावा अगर नॉर्मल स्ट्रक्चर के अलावा अगर कोई भी एक्स्ट्रा चीज़ आकर कहीं पर ग्रो करती है तो उसे हम कहते हैं आउट ग्रोथ, ठीक है। तो ये एबनॉर्मल आउट ग्रोथ है, ये नॉर्मल नहीं है on infected plants, thus called, इसीलिए क्या कहलाती है, गॉल्स कहलाती है। फिर उसके बाद इसके पॉजिटिव एजेंट्स क्या हैं, पॉजिटिव एजेंट्स, अच्छा यहाँ पर दोबारा से हमें मज़ीद इसके एजेंट्स वही वो भी लिखा हुआ है, वही नाम भी लिखा हुआ है, उसके अलावा और भी एजेंट्स हमें बताए हुए Rhizobium leguminosarum causes galls in root nodules. Rhizobium rhizomes कहाँ पर होते हैं, राइजोम्स रूट से ही uh, होते हैं, इन लेग्यूम्स, ये सारी चीज़ें रूट से रिलेटेड होती हैं। तो राइजोबियम लेग्यूमिनोसेरम इसका नाम इसलिए है क्योंकि ये जो है वो रूट्स, लेग्यूम्स, राइजोम्स, इन सब चीज़ों से रिलेशन है इसका। तो ये जो है इस नाम का बैक्टीरिया जो है वो गॉल्स कॉज करता है रूट नोड्यूल्स में, रूट्स में ये बैक्टीरिया डिजीज़ कॉज करता है in legumes and Agrobacterium tumefaciens in roots, ठीक है। इस नाम का जो बैक्टीरिया है वो लेग्यूम्स में, ऑब्वियसली जब इसके नाम में लेग्यूम आ रहा है तो वो लेग्यूम प्लांट के रूट्स में ये डिजीज़ कॉज करेगा। और जो एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियंस है ये रूट्स में कॉज करेगा। रूट्स के साथ साथ ये ट्विग्स में, ब्रांचेस में ऑफ मैनी श्रब्स। श्रब्स क्या होती हैं? श्रब्स, हर्ब्स एंड श्रब्स क्या होती हैं? जड़ी बूटियाँ। तो ये उनके ट्विग्स यानी कि उनकी जो छोटी छोटी सी टहनियाँ होती हैं उनमें, उनकी ब्रांचेस में और उनके रूट्स में डिजीज़ कॉज करते हैं। ये दो बैक्टीरियाज के नाम यहाँ पर लिए गए हैं, ठीक है। फिर उसके बाद है prevention, remove galls in infected plants. वही बात हो गई कि जो इन्फेक्टेड प्लांट्स हैं उनके जो गॉल्स वाले लीव्स हैं उन्हें रिमूव कर दिया जाए। प्रैक्टिस या उनका जो भी जहाँ पर भी गॉल्स डेवलप हुए हैं उस एरिया को रिमूव कर दिया जाए। फिर उसके बाद practice crop rotation, crops rotation करनी चाहिए और sterilize the soil using chemical heat etcetera. अच्छा, क्या करना चाहिए? बेसिकली हमें स्टेरिलाइजेशन एक हम लोगों ने पढ़ा था सिर्फ स्प्रे जो हम लोगों ने फर्स्ट डिजीज़ में पढ़ा था, उसके बाद अब हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं स्टेरिलाइजिंग। बाकी इसके अलावा हमने किसी डिजीज़ में इस तरह की कोई चीज़ नहीं देखी। हमने यही देखा कि हम भाई प्लांट को दूर रखें हेल्दी प्लांट से, या तो फिर हम उन्हें रिमूव कर दें, या तो फिर हम हेल्दी सीड्स यूज़ करें, इसी तरह की चीज़ें लिखी हुई हैं। यहाँ पर एक में सिर्फ हम लोगों ने पढ़ी एक एक्स्ट्रा चीज़ जो है स्प्रे, और एक में हम पढ़ रहे हैं कि स्टेरिलाइज़ करें। स्टेरिलाइज़ हमें किस तरीके से करना है? स्टेरिलाइज़ करना है हमें सॉइल को डिफरेंट केमिकल्स को यूज़ करते हुए या हीट को यूज़ करते हुए। जैसे हमारे पास स्टेरिलाइजेशन का प्रोसेस होता है कि स्टेरिलाइजेशन और डिसइनफेक्श डिसइनफेक्टिंग ये थोड़े बहुत आपस में रिजेंबल करते हुए हैं। इसका असल स्टेरिलाइजेशन होता क्या है कि आप किसी चीज़ को माइक्रो ऑर्गेनिज्म से और जितने भी हार्मफुल चीज़ें हैं उनसे आप किसी चीज़ को जो है वो क्लीन कर रहे हो, ठीक है। स्टेरिलाइज एक तो होता है ना क्लीनिंग करना, सफाई करना, ये जस्ट सफाई करना नहीं है, ये डिफरेंट टेक्निक्स के थ्रू, डिफरेंट चीज़ों के थ्रू, डिफरेंट एजेंट्स को यूज़ करते हुए क्लीनिंग की जाती है, वो कहलाती है स्टेरिलाइजेशन, ठीक है। तो डिफरेंट केमिकल्स और हीट वगैरह को यूज़ करते हुए स्टेरिलाइज करना चाहिए हमें। तो यहाँ पर Bacterial diseases in plants भी ख़त्म हो चुकी है। नेक्स्ट है हमारा topic bacterial flora of human, जो हम लोग इंशाल्लाह करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। अल्लाह हाफिज़।